4, 5 और 6 सितंबर को China 53 African countries को अपने देश में होस्ट करता है। इसका मतलब क्या हुआ? तो टोटल 54 African countries है, जिसमें से कि तिरपन African countries 4, 5 और 6 तारीख को China में रहते हैं और इन सभी देशों के साथ China का पॉलिटिकल और इकोनॉमिक रिलेशन बीते कुछ सालों में अच्छा हुआ है। जहां तक बात किया जाए African countries के बारे में, तो अगर किसी को भी थोड़ा सा बेयर मिनिमम भी जानकारी है African countries के बारे में तो उनको पता है कि ऑलमोस्ट सभी देशों के पास भर भर के मिनरल्स वगैरह हैं, लेकिन जो बेसिक दिक्कत है इन सब African countries में वो ये है कि वहाँ का जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है वो है ही नहीं वहाँ पे, जिसके कारण क्या है कि वहाँ पे करप्शन अपने इतने ज़्यादा पीक पे है कि जिसको कि आप शब्दों में समझा नहीं सकते हैं। तो जब आपके देश में करप्शन काफ़ी ज़्यादा हो जाता है तो जो नेचुरल रिसोर्सेस होता है उसका लूट खसोट होना शुरू हो जाता है। तो उस बीच में जो पावरफुल कंट्रीज़ होते हैं वो आपके देश में नज़र गड़ा के बैठते हैं और वो कोशिश करते हैं कि आपका देश का जो मिनरल्स है उसको वहाँ से एक्सपोर्ट करके अपने देश में ले जाया जाए। और साथ में अगर बात किया जाए तो china africa cooperation जो है ये हर तीन साल में होता है। पिछले साल 2021 में हुआ था, वर्चुअली हुआ था क्योंकि उस वक्त कोविड का टाइम पीरियड चल रहा था। अब यहाँ पे जो हमें और आपको समझने वाली बात है वो ये है कि हर स्ट्रॉन्गर देश अपने जो उसका पॉजिटिव एस्पेक्ट होता है उसको वो देख के अलग-अलग देशों में अपने अपने हिसाब से वो इन्वेस्टमेंट करता है। China जो मेजरली करता है वो अलग-अलग देशों में इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स वगैरह को वहाँ पे डालता है उस देश के कंडीशन को देखने के बाद। अगर आप बात करें यूएस का नेचर का तो ये प्राइमरीली फोकस करता है वेपन्स वगैरह के ऊपर। तो कहने का मतलब है कि इस चीज़ को अगर हम इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे China को तो थोड़ा सा हम अनकंफर्टेबल फील करेंगे। इसी चीज़ को अगर हम यूएस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तब वहाँ से भी हम काफ़ी अनकंफर्टेबल फील करेंगे। लेकिन जब हम थोड़ा सा वक्त निकाल के जब हम जियोपॉलिटिकल न्यूज़ को या इन सब रिलेटेड अगर आर्टिकल्स वगैरह को हम पढ़ना शुरू करेंगे तो हमें समझ में आएगा कि ये एक बहुत ही कॉमन फिनोमिना है जो कि हर देश अपने अपने हिसाब से, यानी कि जितना उनका कैपेबिलिटीज़ होता है उसके हिसाब से वो अपने पॉलिसीज़ को फॉर्मुलेट करते हैं। साथ में अगर हम China को बहुत ही लमसम तरीके से समझें तो ये सही बात है कि China का जो मैन्युफैक्चर्ड गुड्स होता है वो ऑलमोस्ट सभी देशों में पहुंचता है। ऑफ कोर्स कुछ एक्सेप्शंस होंगे। तो जब आपके देश में इतने बड़े-बड़े या इतने सारे आपके देश में जब मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स वगैरह लगे होते हैं तो आपको ये भी इंश्योर करना होता है कि जो रॉ मटेरियल्स का सप्लाई रहे वो भी कॉन्टिन्यूअसली रहे। और साथ में अगर आपके देश की इकॉनमी जितनी बड़ी होती है, आपका देश का जो ज्योग्राफिकल साइज़ होता है वो जितना बड़ा होता है उतना ही ज़्यादा आपके देश का एक्सपेंसेस भी होता है। साथ में अगर हम स्पेसिफिकली बात करें तो कोविड के बाद ऑलमोस्ट सभी देशों का जो इकॉनमी है वो पहले की तरह नहीं रहा।
और उसके बाद जो china का ओवर एग्रेसिव पॉलिसी है उसके कारण भी देशों को ये रियलाइज़ बहुत हद तक हुआ है कि हमें किसी भी तरीके से china के ऊपर उतना ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए या नहीं होना पड़ेगा। कुछ जियोपॉलिटिकल एनालिस्ट china का डेट ट्रैप पॉलिसी के बारे में बात करते हैं, जहां पे china जानबूझ के उन सब देशों को लोन देता है जिसके बारे में उसको पता होता है कि उनका जो लोन है वो किसी भी तरीके से कभी रीपे नहीं हो पाएगा, तो वो उसी तरीके से कुछ एग्रीमेंट्स वगैरह को बनाता है और उन सब देशों में इन्वेस्टमेंट करता है, यानी कि उसको लोन देता है। तो किसी भी तरीके से अगर वो देश लोन डिफ़ॉल्ट करता है तो उस देश का जो नेचुरल रिसोर्सेज होता है उसके ऊपर वो कैप्चर करता है और फिर वहाँ का जो नेचुरल रिसोर्सेज होता है उसको अपने देश में वो सप्लाई करता है। लेकिन जो हमारे लिए समझने वाली बात है कि अगर दुनिया को पता है कि डेट ट्रैप पॉलिसी china का है, लेकिन उसके बावजूद भी देश china के साथ अपने इकोनॉमिक डील को करते हैं, तो कहीं ना कहीं china कुछ इस तरीके से ऑफर करता है सामने वाले देश को कि उनके पास कुछ भी ऐसा ऑप्शन नहीं रहता है कि china का जो डील है उसको वो रिजेक्ट कर सके। अगर हम उन सब 53 African countries में से सिर्फ हम अगर एक कंट्री के बारे में बात करें, लीबिया के बारे में बात करें, जिसमें china बढ़ चढ़ कर इन्वेस्टमेंट किया है, तो china को वहाँ से क्या बेनिफिट होगा? तो इसको अगर आप बहुत ही लमसम तरीका से समझना चाहें तो लीबिया का नाइन्थ पोजीशन आता है ऑयल रिजर्व में, प्रेजेंटली बता रहा हूँ। और अगर लीबिया आज से भी अगर ऑयल एक्सपोर्ट करना बंद कर देगा तो उसके पास ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आने वाले 600 सालों तक उसके पास ऑयल रिजर्व है। तो इसका जो मतलब होता है वो ये होता है कि china का china का जो इकोनॉमिक china का जो एनर्जी का रिक्वायरमेंट है उसको वो डाइवर्सिफाई कर रहा है। कहने का मतलब है कि china के संबंध ऑलमोस्ट सभी मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज़ के साथ अच्छे हैं एक्सेप्ट इसराइल। china का जो एक्सपेंशन है वो आपका African countries में खूब हुआ है और ये इतना ज़्यादा हुआ है कि जब आप इसको खुद से पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा। तो प्रेजेंटली china ईरान से भी ऑयल परचेस करता है, रशिया से भी परचेस करता है, सऊदी अरेबिया से भी परचेस करता है और उसका जो फ़िलहाल एक्सपेंशन है वो लीबिया में भी है। तो यहाँ से भी आप समझिए कि किस तरीके से china जो अपना डिपेंडेंसी है उसको वो कम कर रहा। और साथ में अगर हम बात करें तो मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज़ जो है वहाँ के जो पॉलिटिशियंस है या तो वहाँ के जो गवर्नमेंट है उनके संबंध तो यूएसए के साथ अच्छे हैं, उनके संबंध बहुत हद तक इसराइल के साथ अच्छे हैं, लेकिन वहाँ के जो कॉमन सिविलियंस है उनके संबंध या उनका जो आ, सोचना है यूएस या इसराइल को लेके वो काफ़ी नेगेटिव है। लेकिन वहीं पे अगर आप china के बारे में बात करेंगे तो china को लेके अभी जो हेट्रेड या जो नफरत वाली फीलिंग्स है वो इन सब देशों के जो कॉमन सिविलियंस है वहाँ पे नहीं है। जैसा कि हम सभी को पता है कि इराक में इन्वेड करता है यूएसए, अलग अलग तरीके का ड्रामा करता है, लीबिया में इन्वेड करता है, लेकिन इन सब का डिस्ट्रक्शंस को करने के बाद यूएस वहाँ पे कोई ऑल्टरनेटिव क्रिएट नहीं किया। लेकिन जो china कर रहा वो ये कर रहा कि वहाँ पे वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कर रहा, स्कूल बना रहा, कॉलेजेस बना रहा, यूनिवर्सिटीज़ वगैरह बना रहा, ब्रिज वगैरह बना रहा। जहाँ तक बात किया जाए लीबिया के बारे में, तो जैसा कि मैंने बताया और इस चीज़ को आप चेक भी कर सकते हैं कि बाय पोजीशन वो नाइन्थ नंबर पे आते हैं in terms of oil reserve. तो कहने का मतलब है कि भले आपके देश के पास भर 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 के ऑयल रहे, लेकिन उस ऑयल को एक्सप्लोर करने के लिए आपके पास उस हिसाब का टेक्नोलॉजी भी होना चाहिए जो कि इन सब देशों के पास नहीं है। तो यहाँ पे जो China का रोल होता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। China रियल टाइम सिचुएशन में उन सब चीज़ों को देखता है और उसी हिसाब से वो ऑयल एक्सप्लोरेशन के जो मशीन्स वगैरह होते हैं उसको वो बनाता है। तो कहने का मतलब है कि डायरेक्टली या इनडायरेक्टली China इन सब देशों को अपना कॉलोनी बना रहा, जो कि अगर आप बहुत ही न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो जिनके जिन देशों के संबंध China के साथ अच्छे नहीं है उनके लिए बहुत बड़ी कंसर्न है। अगर आप इसी चीज़ को China के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो ये उनका एक ग्लोबल एक्सपेंशन है और शायद इसीलिए यूएस को आज जो सबसे बड़ा खतरा महसूस होता है वो China से होता है। और साथ में जब हम China से रिलेटेड आर्टिकल्स वगैरह को पढ़ें तो हम ये भी देखें कि एज एन इंडियन हमारा ग्लोबल प्रेजेंस कहाँ है और एग्जैक्टली हम अपने फॉरेन पॉलिसी को किस तरीके से एक्सपेंड कर रहे हैं in terms of investment. I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.